Hello friends, Kasni fashion में आपका स्वागत है। Kasni फैशन मतलब knowledge and ideas about fashion. इसमें मैं आपको कुछ ना कुछ एक ऐसा आइडिया ज़रूर दूंगी जो कि आपके लिए यूज़फुल होगा। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही प्यारा आइडिया जो कि आपकी ओल्ड साड़ी से क्रिएट की गई ड्रेस के साथ है। ये एक मेरी ओल्ड साड़ी है जो कि मेरी दीदी ने मुझे गिफ्ट दिया था। इसका कलर है cream colour and Coca Cola colour. तो इसका मैंने सोचा कि एक क्यों ना सुंदर सा ड्रेस बनाया जाए। आपने यूट्यूब में देखा होगा अक्सर साड़ियों के साथ लहंगा, सूट, प्लाजो यही बनाते हैं, पर मैं आपको बताती हूँ इससे बहुत सुंदर ड्रेस तैयार हो सकता है। सो मैंने इसे काट कर दो टुकड़े कर लिए हैं क्योंकि ये क्रीम कलर पार्ट इसे बिल्कुल भी कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहा था एज अ ड्रेस। साड़ी में तो फिर भी अच्छी लग रही थी पर इसमें बिल्कुल भी कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहा था, तो मैंने इसे काट कर पूरी तरह बाहर निकाल दिया है और उसके आंचल को बनाया है योक पार्ट। और कोका कोला कलर का जो पार्ट था मेरा उसका मैंने मैचिंग का सैटिन का लाइनिंग लिया है जो कि काफ़ी ग्लॉजी है और इस ड्रेस के साथ बहुत ही सुंदर लग रहा है। और इस तरह मैंने आंचल को यूज़ किया है योक पार्ट के लिए। और योक पार्ट में ये कलियां ऐसे गिरी हुई नज़र आ रही हैं और ये कटने के बाद बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा कि ये साड़ी से क्रिएट किया गया है। और अगर आप देखने के बाद ये लगे कि साड़ी से क्रिएट किया गया है तो क्या फ़ायदा, कैसा आइडिया। फिर ये कट करने के बाद बहुत ही सुंदर लुक आया है और मैंने ये बड़े-बड़े फ्लावर्स बहुत कम यूज़ किए हैं जैसे कि ये। अब आप देख सकते हैं कि कलियां कैसे एक तरफ से दूसरी तरफ को आ रही हैं और नीचे का जो साटन क्लॉथ है वो इतना सुंदर इसके साथ एडजस्ट हो गया है और काफ़ी इसे कॉम्प्लीमेंट भी कर रहा है और इसे न्यू बनाने में काफ़ी यूज़फुल भी साबित हुआ है, जो कि कॉटन के साथ नहीं पॉसिबल था या फिर किसी लो बजट के ड्रेस के सैटिन के साथ, अस्तर के साथ बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था। और ये रहा इसका स्कर्ट पार्ट। स्कर्ट तो गैडल प्लेट से बनाए हैं लेकिन इसके जो अस्तर डाले हैं वो साटन का अम्ब्रेला कट बनाया है। और अम्ब्रेला कट में जब आप कट करते हो तो ये साइड एक आपका बाकी रह जाता है जो कि हर जगह, हर टेलर, फैशन बुटीक या फिर कहीं भी आप मॉल से भी कपड़े ले लो तो आपके अम्ब्रेला कट में ये जरा सी कट आ ही जाती है, जो कि आपको इस तरीके से एडजस्ट करना है। उसके शेप का एक कपड़ा लीजिए और उसको स्टिच करके अकॉर्डिंगली करके उसे नीचे से कर लीजिए। और ये दोनों पार्ट को ऐड करने के बाद ये बना बहुत ही सुंदर ड्रेस। और ये जिनके लिए ड्रेस बना है वो ड्रेस इनके लिए partywear है, ये बिल्कुल partywear जो अटेंड करती हैं। तो आपको कैसा लगा हमारा आइडिया? और ऐसे ही आइडिया के लिए आप subscribe करें।